हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे channel mathematics by Azad sir में स्वागत है। और आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो आज हम आपकी टेंथ क्लास की गणित की worksheet नंबर इकसठ करने वाले हैं, जो कि सत्ताईस नवंबर के लिए। यहाँ सभी बच्चे अपना नाम, विद्यार्थी का नाम लिखेंगे, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज हम पढ़ेंगे बेटा सांख्यिकी, एक नया चैप्टर है, इसका परिचय आज हम सिर्फ पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए सांख्यिकी क्या है। सांख्यिकी क्या है? ये केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप को क्या कहते हैं? ये सांख्यिकी कहते हैं। अब इसको केंद्रीय प्रवृत्ति की माप से हम जो माध्य निकाल सकते हैं, माध्यिका या बहुलक भी हम इससे निकाल सकते हैं। तो हम बारी बारी से पढ़ेंगे कौन सी चीज़ कैसे निकाली जाती है। कहता है माध्य का मतलब क्या होता है? माध्य का मतलब होता है आंकड़ों का औसत। माध्य का मतलब क्या है जी आपका? आंकड़ों का औसत निकालते हैं। अब औसत निकालने के लिए अलग अलग विधियां होती हैं, प्रत्यक्ष विधि, कल्पित विधि और पदविचलन विधि। पदविचलन विधि बेटा आपके इस बार इस साल के सिलेबस में नहीं है, आपको पढ़नी है प्रत्यक्ष विधि और कल्पित माध्य विधि। तो बेटा प्रत्यक्ष विधि में माध्य का फार्मूला होता है sigma F I X I upon में sigma F I, sigma F I X I upon में सिग्मा एफ आई, ये आपने नाइन्थ में पढ़ा था। और कल्पित माध्य विधि क्या होती है बेटा या संक्षिप्त विधि, इसमें होता है माध्य का फॉर्मूला ए प्लस में sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई, ठीक है। प्रत्यक्ष विधि का फॉर्मूला ये है आपका F I X I upon में सिग्मा एफ आई, और संक्षिप्त विधि या कल्पित माध्य विधि का ए प्लस में sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई। पद विचलन इस साल आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब इसका कोई ग्राफीय रूप नहीं, इस विधि का कोई भी ग्राफीय रूप आपका नहीं होता है, यानी कि किसी भी ग्राफ के द्वारा आप माध्य ज्ञात नहीं कर सकते हैं। तो अब देखते हैं बेटा हम माध्यिका के बारे में, अर्थात मध्यमान, ठीक है जी। माध्यिका का फॉर्मूला बेटा L प्लस में N by two minus C F upon में एफ इंटू एच। अब L का मतलब होता है लोएस्ट वैल्यू, यानी कि वो इंटरवल जिसके बीच में आपका मध्यमान आएगा, माध्यिका आएगी, उसके जो इंटरवल होता है उसे कहते हैं हम एल, ठीक है। वो निकालते कैसे हैं वो हम जब प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चनों की वो हम क्लियर करेंगे। N by two minus C F, C F का मतलब आपका होता है क्युमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, एफ का मतलब फ्रिक्वेंसी है, एच का मतलब आपकी हाइट है, कितने का गैप होता है, ठीक है। अब माध्यिका निकालने के लिए एक ग्राफीय रूप होता है हमारा तोरण। हम तोरण के द्वारा जो है मध्य माध्यिका या मध्यमान निकाल सकते हैं। अब तोरण भी दो प्रकार का, कम प्रकार का तोरण या अधिक प्रकार का तोरण, ठीक है। अगर पूछ सकता है कि किस विधि के, किस ग्राफ विधि के द्वारा हम जो माध्यिका निकाल सकते हैं, तो क्या है वो तोरण के द्वारा। उसके बाद बेटा आपका बहुलक, बहुलक के लिए क्या है, सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण क्या कहलाता है आपका बहुलक। सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण बहुलक कहलाता है, ये आप नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। लेकिन यहाँ पे क्लास इंटरवल दे रखा होगा साथ में, तो बहुलक के लिए फॉर्मूला आपका होगा L plus sigma F I X I Sigma F I X I L plus sigma F one minus F zero upon में टू एफ वन माइनस का एफ जीरो माइनस का एफ टू गुणा में एच, ठीक है। L plus sigma, sorry sigma कह रहे हैं, L plus F one minus F zero, F one है बेटा ये, F one minus F zero upon में टू एफ वन माइनस का F zero minus F two into H. अब बहुलक निकालने के लिए ग्राफीय विधि होती है हमारी आयत चित्र, हम आयत चित्र के द्वारा बहुलक निकाल सकते हैं, ठीक है जी। तो अब देखते हैं आगे बेटा, इधर क्या दिया था उसने हमें, इसने हमें दिया था, यहाँ देखिए आराम से, सांख्यिकी के आंकड़े। कहता है सांख्यिकी गणित की वह शाखा है जो आंकड़ों का संग्रह, विश्लेषण, व्याख्या और प्रस्तुति करती है। सांख्यिकी क्या है? गणित की वह शाखा है जो आंकड़ों का संग्रह करती है, विश्लेषण करती है, व्याख्या करती है और प्रस्तुति भी करती है। आंकड़े सार्थक समूहों का संग्रह होते हैं, सार्थक सूचनाओं का, उनसे हम कुछ ना कुछ सूचनाएँ निकाल सकते हैं। और आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, असमूहीकृत आंकड़े और समूहीकृत आंकड़े, यानी कि समूह के रूप में भी हो सकते हैं आंकड़े और असमूह के रूप में भी आ सकते हैं। अब केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप हमने अभी पढ़ी, इसका अर्थ है कि वितरण का केंद्र और स्थान। केंद्रीय प्रवृत्ति की माप का मतलब क्या है? वितरण का केंद्र अर्थात स्थान। केंद्रीय प्रवृत्ति की सबसे सामान्य माप कौन कौन सी है? माध्य, माध्यिका और बहुलक हैं। केंद्रीय प्रवृत्ति की सामान्य माप क्या है? माध्य, माध्यिका और बहुलक। कहता केंद्रीय प्रवृत्ति के तीन मापों के बीच अनुभवजन्य संबंध, ये आपको याद होना चाहिए। तीन केंद्रीय प्रवृत्ति तीनों मापों के बीच जो संबंध है वो है आपका बहुलक बराबर तीन माध्यिका माइनस दो माध्य। ठीक है जी, ये संबंध पूछ लिया जाता है बेटा एक नंबर के अंदर आपका। तो केंद्रीय प्रवृत्ति के तीनों, केंद्रीय प्रवृत्ति तीनों मापों के बीच में संबंध क्या है आपका? बहुलक बराबर तीन माध्यक माइनस दो माध्य है। ठीक है बेटा, आगे देखते हैं अब क्या है। कहता है यदि वर्ग अंतराल सतत ना हो, यदि वर्ग अंतराल सतत ना हो यानी कि लगातार ना चल रहा हो, यदि वर्ग अंतराल आपका सतत ना हो, एक समान ना हो, ठीक है जी, तो उन्हें सतत बनाने के लिए हम क्या करते हैं, निम्न सीमा में 0.5 घटा देते हैं और ऊपरी सीमा में 0.5 जोड़ देते हैं। ठीक है, अगर क्लास इंटरवल सतत नहीं है, कंटिन्यूस नहीं चल रहा है, जहाँ खत्म है अगली वाली वहीं से शुरू नहीं है, तो पहले वाली में 0.5 घटा देते हैं यानी कि आधा घटा देते हैं और बाद वाली में आधा जोड़ देते हैं। अब एक्स आई क्या होता है? एक्स आई होता है मध्यमान यानी मिड वैल्यू, इसे हम वर्ग चिन्ह भी कहते हैं। तो वर्ग चिन्ह निकालने के लिए फार्मूला है ऊपरी सीमा प्लस निम्न सीमा बटे में दो, ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निम्न वर्ग सीमा बटे में दो। ये है आपका वर्ग चिन्ह निकालने का फार्मूला, आपको याद होना चाहिए बेटा फार्मूले, इसके ऊपर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। एच क्या होता है आपका? होता है वर्ग माप। ये क्या होता है? ऊपरी सीमा माइनस निम्न सीमा, ऊपरी सीमा में से निम्न सीमा घटाते हैं तो आपका निकल आता है एच यानी कि वर्ग माप।
उसके बाद बेटा परिसर, परिसर क्या होता है? अधिकतम आंकड़ा माइनस न्यूनतम आंकड़ा, ये होता है परिसर। यानी कि हाईएस्ट वैल्यू में से आप लोएस्ट वैल्यू क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, ठीक है जी, तो परिसर आ जाता है। उसके बाद माध्यिका वर्ग, वह अंतराल जिसकी संचयी बारंबारता एन बाई टू हो, संचयी बारंबारता एन बाई टू से बड़ी या लगभग आसपास होती है, ठीक है जी। एन बराबर क्या होता है, सिग्मा एफ आई, यानी कि एन एफ आई के आधे, संचयी बारंबारता अगर आधे से क्या है कि आसपास है या बराबर है तो क्या कहलाता है, माध्य वर्ग कहलाता है। बहुलक क्या होता है, वह अंतराल जिसकी बारंबारता सबसे अधिक हो, जो सबसे ज़्यादा बार आएगा वो आपका क्या कहलाएगा, बहुलक कहलाएगा बेटा। तो आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है हमसे, कहता अब इनका उत्तर दीजिए। अब हमें इनका उत्तर देना है बेटा, तो देखते हैं क्या से हम इसका उत्तर देंगे। यहाँ देखिए कहता है वर्ग चिन्ह हमें निकालना है। वर्ग चिन्ह बराबर हमने ऊपर फॉर्मूला पढ़ा एक बटे दो, यानी कि ऊपरी सीमा प्लस निम्न सीमा बटे में दो, यही तो बढ़ा तो, तो यहाँ क्या जाएगा बेटा, खाली स्थान में ऊपरी वर्ग सीमा या ऊपरी सीमा आप लिख सकते हैं, प्लस में क्या हो जाएगा आपका निम्न सीमा, क्या बेटा निम्न सीमा, ठीक है बेटा, ऊपरी सीमा प्लस में निम्न सीमा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, दिए गए आंकड़ों 255, 125, 130, 160, 185, 170, 103 का परिसर ज्ञात कीजिए। परिसर बेटा हमें इसका निकालना है, तो परिसर के लिए क्या होता बताया था आपको कि सबसे बड़ी वैल्यू में से सबसे छोटी वैल्यू क्या कर देते हैं हम, घटा देते हैं। तो हमें सबसे बड़ा जो दिखाई दे रहा है बेटा वो दिखाई दे रहा है 255, उससे बड़ा तो नहीं है, और सबसे छोटा दिखाई दे रहा है 103, ठीक है बेटा। तो हम इसका परिसर निकाल देंगे। हाईएस्ट वैल्यू कितनी है 255, लोएस्ट वैल्यू है 103। तो देखिए कैसे इस तरह से इसका आंसर देते हैं हम इसका। ये दूसरे क्वेश्चन का आंसर है बेटा एच वी, हाईएस्ट वैल्यू कितनी है बेटा 255, एल वी लोएस्ट वैल्यू यानी कि निम्न मान कितना है 103 है आपका। आपको निकालना है बेटा परिसर, क्या निकालना है परिसर। परिसर निकालने के लिए आपको क्या बताया था, highest value minus lowest value, ठीक है। हाईएस्ट वैल्यू बेटा 255 और लोएस्ट वैल्यू आपकी 103, तो घटा देंगे आप इसको, पाँच में से तीन गया तो दो, और ये आपका पाँच का पाँच और ये आपका एक, कितना आ गया बेटा एक सौ बावन आपका परिसर आ गया। अब देखते हैं बेटा इसका क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है। तीन कहता है केंद्रीय प्रवृत्ति के तीन मापों के बीच अनुभवजन्य यानी कि इंपेरिकल फार्मूला यानी कि संबंध आपको क्या है। तो हमने बेटा इसका फार्मूला पढ़ रखा है, संबंध पढ़ रखा है कि बहुलक बराबर होता है तीन माध्यिका माइनस दो माध्य। तो यहाँ बेटा खाली जगह स्थान में जगह कम है, हम पेज पे लिख देते हैं आपके। तो क्या लिखेंगे बेटा पेज पे हम, तो देखिए हम इसका क्या कर देंगे बेटा, यहीं पर लिख देते हैं हम। क्या लिखेंगे, फॉर्मूला है आपका केंद्र परिवर्ती तीन माध्यक संबंध है आपका बहुलक बराबर तीन माध्यक माइनस दो माध्य। ठीक है, जगह नहीं है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ आपका बहुलक बराबर बराबर तीन माध्यक माइनस दो माध्य बेटा। ठीक है, तो ये संबंध हो जाएगा आपका। फिर उसके बाद कहता है ऊपरी सीमा और निम्न सीमा के अंतर को क्या कहते हैं। ऊपरी सीमा और निम्न सीमा के अंतर को क्या कहते हैं, तो हम जानते हैं बेटा ऊपरी सीमा और निम्न सीमा के अंतर को क्या कहते हैं हम, परिसर। क्या बोलते हैं हम, परिसर बोलते हैं। ठीक, ये हो गया तीसरा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, कहता है प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का माध्य ज्ञात कीजिए। प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का माध्य ज्ञात करना है तो पहले हमें अभाज्य संख्या लिखनी पड़ेगी, फिर उनका माध्य ज्ञात कर देंगे। तो देखिए बेटा कैसे करेंगे हम आंसर इसका पांचवे का। पहले तो आप अभाज्य संख्या लिखिए, कौन कौन सी होती हैं आपकी, दो, तीन, पाँच, सात और ग्यारह। ये पहली पांच अभाज्य संख्या हो गई। इनका माध्य निकालना है बेटा, तो माध्य के लिए फार्मूला क्या है आपका एक्स एक्सिस में तो सिग्मा एक्स आई अपॉन में एन। ठीक है, यानी कि इन सबका टोटल कर देंगे हम पहले। कितना हो गया, दो प्लस तीन, सिग्मा का मतलब सम होता है बेटा, कितना हो गया दो तीन पाँच सात ग्यारह बटे में पाँच बेटा। ठीक, तो इसको जोड़ दीजिए, ये कितना हो गया दो और तीन पाँच, पाँच और पाँच दस और अट्ठारह कितना हो गया बेटा अट्ठाईस हो गया, बटे में पाँच है आपका, काट दीजिए, कितना हो गया पाँच पंजे पच्चीस और पाँच छः तीस, कितना हो जाएगा बेटा पाँच पॉइंट छः आपका आंसर इसमें हो जाएगा। ठीक, इस तरह से बेटा आपकी आज की worksheet पूरी होगी। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe ज़रूर करना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।